नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। B.Ed बीटीसी या B.Ed बीएसटीसी मामले में कोर्ट में सुनवाई की जो तारीख है लगभग तय आप मान करके चलिए। हमने यहाँ पर लगभग वर्ड इसलिए यूज किया है क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट की फाइनल कॉज लिस्ट होती है उसके आने के बाद वो डेट कंफर्म हो जाता है, लेकिन केस स्टेटस अभी भी वही डेट दिखा रहा है जो डेट हमने आपको इसके पहले वाले वीडियो में बताई थी, और वो डेट लगभग आप वही मान के चलें कि निन्यानवे परसेंट से भी ज़्यादा उसी डेट को सुनवाई होने जा रही है। तो यहाँ पर सत्रह अगस्त की डेट लगी है, सत्रह अगस्त की। सबसे पहले आप सभी को रक्षाबंधन पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं सभी आप सभी भाइयों बहनों को। सत्रह अगस्त को डेट लगी, कुल मिलाकर के चार पाँच दिन का यहाँ पर समय है। और अब आप समझ लीजिए कि सबका भविष्य, यानी अभी जो अभ्यर्थी B.Ed के हैं उनका भविष्य प्राथमिक के लिए, या फिर जो अभ्यर्थी E T T, J B T, D El Ed, B T C या बीएसटीसी के हैं उनका भविष्य की प्राथमिक में हमें किस प्रकार से आगे मौका दिया जाएगा, क्या उसमें B.Ed के शामिल होंगे। B.Ed वाले अभ्यर्थी इसलिए परेशान है कि हमें प्राथमिक में मौका मिल पाएगा कि नहीं मिल पाएगा। अभी हम मैं विभिन्न राज्यों की नहीं, सिर्फ मैं उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूँ। यहाँ पर B.Ed और बीटीसी दोनों के कोर्स, बीटीसी और डीएलएड के नाम से दोनों कोर्स में एडमिशन एक साथ हो रहे हैं। एक के जो है प्रोसेस चल रहे हैं, दूसरे के भी काउंसलिंग, B.Ed वाले काउंसलिंग चलने वाले हैं। और भी अदर जो यूनिवर्सिटी जो लोग अपना B.Ed के लिए अलग अलग एंट्रेंस टेस्ट और एडमिशन प्रोसेस वो सब चलते रहते हैं। कुछ ओपन वाले जो है इग्नू वगैरह से वो चलते रहते हैं अपना, राजर्षि टंडन जैसे हो गया। लेकिन सब लोग परेशान हैं और भर्ती आनी चाहिए हर राज्यों में। बिहार में देखिए भर्ती अभी आने वाली है, लेकिन वहाँ पर सरकार जो है बदली है, हालांकि मुख्यमंत्री जी वही है। देखिए वहाँ पर क्या होता है। बाकी विभिन्न राज्यों में, राजस्थान का आप सभी को पता है, उत्तर प्रदेश में या फिर मध्य प्रदेश जैसे राज्यों, मध्य प्रदेश में जो एम पी टेट थ्री वर्ग वाला उसका रिजल्ट भी डिक्लेयर हुआ है। तो जो सरकारी वैकेंसी है, अस्थायी नियुक्ति, अस्थायी नौकरी है, उसका विज्ञापन भी आना चाहिए। हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, जितने भी राज्य हैं जहाँ हर जगह ही है प्राथमिक के जो विद्यालय है पूरे देश में ही है। साथ ही साथ B.Ed बी एस जो बीटीसी का मामला है, अगर ये मामला फाइनल हो जाए तो कम से कम सबको पता चल जाए कि हमें कैसे क्या करना है, किस प्रकार से तैयारी करनी है। और हमारा तो सिर्फ इतना यहाँ पर निवेदन था कि कुछ ऐसा प्रावधान किया जाए कि सबको हर जगह आप वैलिड कर दो, सबको सबको बराबर कर दो, आप ये विवाद ही तुरंत समाप्त हो जाए। आप जितने भी E T T, D El Ed, J B T, आप उनको भी टी जी टी तक मान्य कर दीजिए, हर जगह आप वैलिड कर दीजिए, सब लोग अपना कंपटीशन लड़े। लेकिन फिलहाल में यहाँ पर सवाल ये नहीं है, सवाल यहाँ पर ये है कि जो कोर्सेज प्राथमिक के लिए बने थे उनको सिर्फ प्राथमिक तक रहने दिया जाए, उसमें B.Ed को शामिल न किया जाए। मतलब अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह का जो अधिसूचना है एन सी टी वाली, उसको जो है अवैध किया गया है जोधपुर हाईकोर्ट के द्वारा, तो उसी को लोग मांग कर रहे हैं कि उसी के आधार पर B.Ed को प्राथमिक से बाहर किया जाए। तो ये कुल मिलाकर के चीज़ें हैं।
और ये जो सुनवाई होगी जस्टिस अनिरुद्ध बोस और उनके साथ में एक जज महोदय और हैं, डिवीजन बेंच पे यह मामला सुना जाएगा। और सभी के अपने बड़े बड़े अधिवक्ता हैं, सभी सीनियर अधिवक्ता हैं सुप्रीम कोर्ट में। लगभग एन सी टी ई की फाइल, एम एच आर डी की फाइल या भारत सरकार की फाइल, बी एस टी सी की फाइल, B.Ed की फाइल, सबकी फाइल लगभग लगभग जो है जज साहब के द्वारा पढ़ ली गई है उसमें। और हो सकता है कि इसी सत्रह अगस्त को मामला फाइनल हो जाए, या फिर ये भी हो सकता है कि सत्रह अगस्त के बाद जो है जल्दी ही नेक्स्ट डेट लगे एक एक से दो हियरिंग में। देखिए डेट लगने के मतलब मान लीजिए सुनवाई हो गई फाइनल, तो ऐसा नहीं कि तुरंत वहाँ पे ऑर्डर सुना दिया जाएगा। ऑर्डर सुनाने में समय लगता है, उसमें एक महीने, दो महीने या पंद्रह दिन, बीस दिन, दस दिन कुछ समय लिया जाएगा उसमें जज साहब के द्वारा। तो हो सकता है कि सबका जो है जो फाइल है सबमिट होने के बाद, सबके जो है रिटर्न आर्गूमेंट आने के बाद, उसके बाद हो सकता है कि एक बार फिर से सबका पक्ष सुना जाए और हो सकता है कि सत्रह अगस्त को ही ऑर्डर भी रिजर्व कर लिया जाए। तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन अब जो है मामला आपका फाइनल हो जाना चाहिए, ठीक है। बाकी सुप्रीम कोर्ट की फाइनल कॉज लिस्ट जैसे ही आएगी हम आपको उसकी सूचना, पूरी कॉज लिस्ट आपको हम तत्काल दिखाएंगे। तब तक आप सभी अपनी तैयारी करते रहें, या किसी अन्य भर्ती में भी अगर आप एलिजिबल हो वहाँ पर भी आप तैयारी करते रहें। और वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करने के बाद शेयर आप कर देंगे, ताकि सभी हमारे B.Ed B T C या जो भी समकक्ष हमारे हैं B S T C, E T T, J B T, D El Ed, सबके तक हमारी ये वीडियो पहुँचती रहे, सभी को ऑथेंटिक सही जानकारी मिलती रहे। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।